हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं इंडिया र्यूज स्पोर्ट्स मैं हूँ स्वरवा मेरे साथ है श्रेर और एक बार फिर से हम दोने आपके सामने हाजिर है स्पोर्ट से जोड़ी क्रिक्ट से जोड़ी मौनिंग अप्डेट के साथ आज की ताजा तरीन ख़वरों के साथ जहां पर आज की पहली खवर है वो आई सीजी टीटोटी ये रैंकिंग से आ रही है जहाँ पाकिस्तान के कप्तान बावाराजम ने एक बड़ी उपलब्दी जो अपने क्रिकेट करियर में हासिल कर लिया जहाँ वो टीटोटी ये रैंकिंग के अंदर सबसे जाला दिनों तक नमबर वन पर रहने वाले को पीछे बचार दिया हम यहां बात कर रहे हैं भारतिक कप्तान विराट कोली की पूर्व कप्तान नेच्व के विराट कोली जो इससे पहले एक हजार तेरा दिनों तक जो है नंबर वन के स्पोर्ट पर जो है काबिस थे लेकिन अब बाबाराजम ने यह उपलब्दी एक ह अब सालमों हुने देखा है कि लगातार वह अच्छे बल्लेबाजी कर रहे हैं अगर हम उनका इंडिविजूल देखे हैं ना कि वह अपमे अकेले के लिए अच्छे बल्लेबाजी कर रहे हैं बलकि उनना पाकिस्तान टीम का भी जो इस तरह है लेवल काफी उपर लेकर बात करें लेकिन अभी इन दोनों खिलाडियों के बदलाद और जिस तरह से बाबाराजम की कप्तानी निकल गर आई है महाँ पर अगर अगर देखें तो बहुत बहुत बहतरीब डर रही है पाकिस्तान की टीम और यही बज़ा भी है कि पाकिस्तान ने जो पिछला टी-20 वर् इनों तक टी-20 अंतर राश्ट्रियों में एक नंबर एक की पोजिशन पर बने रहने का रिकॉर्ट बनाया है अब देखना यही है कि आने वाले वक्त में बाबाराजम कब तक यहां पर बने रहते है और अगला वो कौन सा खिलाड़ी होता है जो उन्हें चुनौती देगा क्योंकि भारतिय टीम की अगर यहां पर बात करें तो महस्त इशान किशन है जो टॉप 10 की पोजिशन में बने वा नंबर 6 पर है यहां पर टी-20 अंतराश्टी रैंकिंग में और वहीं विराट कोली की अगर बात करें तो वो किसमें स्थान पर खिसा गया है जाकर तो कहीं कहीं बाबराजम और विराट कोली की बीच जो दूरी है आइसेसी रैंकिंग में वो काफी ज्यादा बड़ी हो गई है लेकिन विराट कोली चर्पियन के लाड़ी है उन्हें पता है कि कमबैक कैसे करना है लेकिन भारतिय कप्तान रोई शर्मा की वापसी का सभी को इंतिज सब्सक्राइब करना है लेकिन वो पूरी तरीके से साफ हो चुका है कि जस्प्रीद बुमरा जो है वो कप्तानी करते भारती टीम के लिए नजर आने वाले हैं टेस्मेक में और यह बहुत बड़ी उपलवदी जस्प्रीद बुमरा के लिए क्योंकि पिटले अगर हम 35-36 सा जर्णी कहीं किके तोह नहीं प्ली भारति Griff Shepherd अप्तानी नहीं नहीं बन पाया है क्योंकि इसकरीत जिस दर्जों के बल्लेबाज है उनकी जगह कभी कोई नहीं ले सकता है। इसलिए हम यहाँ पर थोड़ा कहीं हम यह बार रहे हैं कि यह बार के लिए एक सेटबैक है यह सीरीज के शुरू होने से पहले क्योंकि जिस लेवर के बल्लेबाज रोई शर्मा है जो स्ट्रेंथ आड़ करते हैं भार की बल्लेबाजी में वह शायद उनकी जगह पे जो दूसरा बल्लेबाज आएगा बल्लेबाजी करने वह एड़ ना कर पाए और यहां पर लेकिन अगर बात करें जस्परीत भूमरा की तो उनके लिए एक बड़ी उपलब्दी है कि वो 35 साल के बाद यहां पर कपटानी करने ह jullie जा रहे हैं जी बिल्कुल उनके लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है और साथ-साथ एक बड़ी उपलब्दी ज्यों अपनी कप्तानी में हासिन के लिया जो हमारी तीसरी कबर है वो हार्दिक पांडिया से ही लेकर किया है, जहां पर आई पेल में देखा हमने हार्दिक पांडिया कप्तानी करते हूं, उसके बाद उन्हें आइलेंड की दोरे पर कप्तानी करने का मुखा मिला, वहीं अब उमीदें ऐसी भी आरी हैं कि इंग्लेंड की खिलाब जो साथ वकापला होना है, महाँ पर भारतिया टीम को जो टेस्ट मैश कहिलने वाली है, उसमें काफी कम खिलाड़े जो है टीटोटी टीम का हिस्सा होते नजर आएंगे, ऐसे में हार्दिक पांडिया को टीम की कमान समालने का मुखा इक पर फिर से मिल सकता है, वो भी इंग्लेंड के दोरे पर इंग्लेंड की सरजमें पर भारतिये कप्तान बना हार्दिक पांडिया के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी मानी जा रही है, विल्कुर क्योंकि यहाँ पर एक बात स्बस्ट हो गई है, कि जो टीम आयर्लेंड के खिलाफ खेली थी टीटोटी में वही पहले पर उतर रही है, तो कहीं न कहीं, अब हार्दिक पांडिया एक बार फिर से हमें कप्तानी करते हुए दिखेंगे, आईपल में काफी शांदार कप्तानी की थी, अपनी टीम को यहाँ पर चैंपिन मनाया था, फिर जब आयर्लेंड पहुचें तो वहाँ पर टीम को चैंपि बढ़ते हैं, और किस तरह से अपनी टीम को एक अच्छी शुरुआत देते हैं, क्योंकि टेस्ट के बाद एक ही दिन का गैप मिलना इसी वज़ए से हादिक पांडिया के टीम यहाँ पर आ रही है, इंगलेंड के दोरे पर ही, लेकिन एक बात यहाँ पर निकल कर यह है, कि सबसे जरूरी जो बात है, शुरुआत जो देनी है टी-टूटी सेरीज में वो हादिक पांडिया देंगे, अगर हादिक पांडिया यहाँ जीत के साथ शुरुआत कर पाते हैं, तो जो मेंड टीम जब दूसरे और तीसरे मैश में वहाँ पर उतरे गी टेस मैश को खत्म कर सब्सक्राने के बावजूद बार्टे टीम के वल चार रन से जीत पाई थी, लेकिन बल्लेबाजी काफी स्ट्रोंग देखने को मिली थी, उमीद यही करते हैं कि पहले मुकाबले में वह कामयप नहीं रहा पाई, जिसके लिए उम्रान मलिक के हम बात करें, जो उन्होंने थो मुकाबले आयलेंड के खिलाब अपना डेब्ब्यू के अंतरराज थी उसमें उन्होंने वह चाप छोडने में सफल नहीं रहे जा, उन्होंने पहले मुकाबले में एक और मैं दीए तो ले सब्सक्राइकों बात कि बात कर लिकिन महेंगे थाह इंज़ाई तो वही अब पूरा जो पूंट आज लेकर कि पूंट आट किया है कि जिस तरीकी की वो लाइन अंतरासी क्रिक्ट में उससे देखने को मिल रही है उस पर उन्हे काफी सीख की जरूवत है बिल्कुल यहां पर यही बात कही जा रही थी कि क्या उम्रान मलिक के साथ जल्द बाजी की जा रही है भारती खेमे की तरफ से लेकिन कहीं न कहीं मुझे लगता है अब देखिया अगाव शोप्रा ने हमसे जादा क्रिकेट खेला है वो जो कुछ भी बोलने है वो अपनी जाते थे कि जिस तरह का प्रदोशन उम्रान ने दिखाया आई पियल में और आई पियल के शुरुवाती मैंच से अगर अंत तक जाये तो जिस तरह की इंप्रूब्मेंट उनकी गेंदबाजी में हुई थी मुझे लगता है यह सबसे बड़ी वज़ा थी कि उन्हें भारत और वहाँ पर रन रोग किया था वहाँ पर जीतने नहीं दिया था आयरलेंट के टीम को तो बस देखना यही है कि आने वाले वक्त में जब उबरान को एक वर्फर से मौका मिलता है तो वह भारती टीम के लिए क्या उसी प्रदर्शन को दोहरा पाते है जिस प्रदर्शन के